नमस्कार। इलेक्शन ट्रेनिंग वीडियोस की सीरीज में आज के वीडियो में मैं चर्चा करने जा रहा हूं द्वितीय मतदान अधिकारी के कार्य एवं कर्तव्य, Duties and responsibilities of polling officer two. क्या-क्या कार्य है Polling Officer 2 के? सबसे पहले तो, अ, पी माइनस वन डे यानी मतदान, अ, के दिन के एक दिन पहले उन्हें कुछ कार्य कर लेने होते हैं ताकि मतदान के दिन सुविधा हो। मतदाता पर्ची जो मिलता है मटेरियल के साथ, उसकी वो 50-50 का बंडल बनाकर रख लेते हैं रबर बैंड से बांधकर, ताकि अगले दिन उनको परेशानी न हो। अब, अ, सुबह जब, अ, मॉक पोल शुरू होता है तो उसमें वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर का सहयोग करते हैं और उनके निर्देशों का पालन करते हैं। जब वास्तविक मतदान शुरू होता है तो वोटर सबसे पहले Polling Officer 1 के पास आता है, इसके बाद वोटर Polling Officer 2 के पास आता है। तो पहला काम जो Polling Officer 2 करेंगे वो है वोटर को अमिट स्याही यानी इंडेलिबल इंक लगाएंगे। यह किस तरह से लगाना है, किनको किस तरह से लगाना है, किस तरह के वोटर को किस तरह से लगाना है, इसका डिटेल वीडियो मेरे चैनल पर उपलब्ध है। यदि अभी तक आपने उस, अ, वीडियो को नहीं देखा है तो अवश्य देख लें। यहाँ एक, अ, बात महत्वपूर्ण है जो मैं बताना चाहता हूं। यदि कोई वोटर स्याही लगवाने से मना करता है तो उसे वोट देने का भी अधिकार नहीं है। आप उसे वोट नहीं दिलवाएंगे, उसे वोट देने से मना कर देंगे। अमिट स्याही सभी वोटरों को लगाना है, तभी वो वोट कर पाएंगे। अब इसके बाद जो दूसरा काम है वो है मतदाता रजिस्टर में वोटर से संबंधित प्रविष्टि करना। इसकी भी डिटेल वीडियो मेरे चैनल पर उपलब्ध है कि किस तरह से इसमें प्रविष्टि किया जाए। यदि इस वीडियो को भी अभी तक आपने नहीं देखा है तो अवश्य देख लें।
और अब तीसरा काम तीसरा काम होता है मतदाता पर्ची जारी करना। मतदाता पर्ची में जो महत्वपूर्ण चीजें होती हैं वो तो ऊपर में आपका विधानसभा क्षेत्र रहेगा और मतदाता क्रम का क्रमांक रहेगा। एक क्रमांक तो ये है कि आप जो मतदाता रजिस्टर में आपने वन टू थ्री करके लिखा है, एक वो होगा, और दूसरा वोटर लिस्ट में उसका क्या क्रमांक है ये रहेगा और सिग्नेचर रहेगा। ये जो मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ ये लोकसभा आम चुनाव 2024 का मतदाता पर्ची है। अभी जो आपको अगर विधानसभा चुनाव होगा तो उसका पर्ची में थोड़ा सा अलग रहेगा, लेकिन मूल चीजें वही रहेंगी। मतदाता रजिस्टर के कॉलम एक में मतदाता का क्रमांक और मतदाता क्रमांक जैसा मतदाता सूची में दर्ज है, यानी सीरियल नंबर। यही तीन मुख्य कार्य जो मैंने अभी बताया वो मतदान पदाधिकारी दो अर्थात Polling Officer टू के हैं। आशा है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और मतदान के दौरान आपको अपने कार्य की जानकारी हो गई होगी। इस वीडियो को जो भी प्रेजाइडिंग ऑफिसर या Polling Officer वन या Polling Officer टू देख रहे हैं, वो अवश्य अपने पार्टी के Polling Officer टू के पास इस वीडियो को शेयर कर देंगे। धन्यवाद।